हेलो और नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका The Cinema Cult में। आज के एक्सप्लेनेशन में आपको पता चलेगा कि कोरोना के बाद चाइना कौन सी बीमारी या फ्लू पूरे वर्ल्ड में फैला सकता है, जिससे ये साबित हो जाएगा कि चाइना कब कोई नई बीमारी निकाल दे, भरोसा नहीं। तो आज मैं एक्सप्लेन करूंगा 2016 में आई Sci-fi Horror Movie Viral को। आईएमडीबी पे इसे मिले हैं 5.4 आउट ऑफ 10 स्टार्स और मेरी खुद की रेटिंग इस मूवी को है 6 आउट ऑफ 10। सड़े हुए टमाटर पर यह है 56% fresh with 29% audience score. सो अब बिना किसी देरी किए रोल द इंट्रो। मूवी शुरू होती है एक एमा नाम की लड़की को दिखाते हुए जो अपने लॉकर के पास खड़ी होकर एक कपल को चुम्मा चाटी करते हुए देख रही थी। तभी उसकी दोस्त ग्रेसी वहां आ जाती है। वो एमा से पूछती है कि क्या उसके पास खाने के लिए कुछ है, क्योंकि पता नहीं क्यों उसकी भूख अचानक से बढ़ रही है। तभी एक एवन नाम का लड़का पास से गुजरता है जो एमा को हाय कहता है और एमा उसको रिस्पॉन्ड करती है। उसके बाद हमें पता चलता है कि एमा और उसकी बहन स्टेसी कुछ वक्त पहले ही लॉस एंजलिस में शिफ्ट हुए हैं, क्योंकि उनके पापा को यहाँ के हाई स्कूल में साइंस टीचर की जॉब मिली है। अब जहाँ एमा ने यहाँ पर सिर्फ एक ही दोस्त बनाई थी, वहीं स्टेसी इस क्लास में बहुत ही पॉपुलर थी और उसका एक बॉयफ्रेंड भी था जिसका नाम था सीजे। फिर सीन बायोलॉजी क्लास पे शिफ्ट होती है जहाँ पर एमा को मेंढक काटने दिया जाता है, पर उसे घिनौना फील होता है। तभी लकीली उसके फोन पर स्टेसी का मैसेज आता है कि उसे टैम्पोन की जरूरत है और स्टेसी वहां से बाथरूम चली जाती है। स्कूल के बाद स्टेसी नोटिस करती है कि एमा को एवन पर क्रश है। अब जबकि एमा और एवन आसपास ही रहते थे तो स्टेसी जानबूझकर एवन को बुलाती है और कहती है कि वो उसको घर तक छोड़ देगी। इस बात की वजह से एमा को अपनी बहन पर गुस्सा आता है, पर अब उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं था। अब ये सब जब घर ही जा रहे होते हैं तभी इन लड़कियों को अपनी माँ का कॉल आता है जो उन्हें बताती है कि वो अपनी काम की वजह से शहर से बाहर गई है और उसे घर आने में लेट हो जाएगा। यहाँ घर में स्टेसी का अपने बाप के साथ थोड़ा सा झगड़ा हो जाता है और उनकी बातों से हमें पता चलता है कि उनके माँ बाप का रिश्ता थोड़ा सा गड़बड़ चल रहा है और स्टेसी इसी बात का ताना अपने बाप को मारकर अपने रूम में चली जाती है। उसी दौरान न्यूज चल रही होती है कि चाइना ने अब कोरोना के बाद किसी तरह की न्यू वर्म टाइप फ्लू की बीमारी निकाली है और जिनको ये फ्लू हुआ है उनकी भूख अचानक से बढ़ गई है, उन्हें खून की खांसी आ रही है और उसी के साथ उन्हें मिर्गी के दौरे भी बढ़ रहे हैं। अब इस बीमारी पर और कोई जानकारी तो नहीं है, पर जैसे ही कोई इंसान इस बीमारी से इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आता है उसे ये बीमारी तुरंत हो जाती है। साला एक तो घूम फिर के सारी बीमारी चाइना से ही आती है, शर्म करो चाइना वालों। बट एनीवेज, फिर जब उसी रात एमा अपनी फ्रेंड ग्रेसी के साथ वीडियो चैटिंग कर रही होती है तभी एक पेपर का प्लेन उड़ के उसके रूम में आता है जो कि एवन ने भेजा था, ठरकी एवन। तो एमा तुरंत ही अपनी फ्रेंड ग्रेसी का कॉल कट करके एवन से नीचे मिलने जाती है। वो दोनों बात ही कर रहे होते हैं कि तभी एवन का कमीना दारूड़ी सौतेला बाप विस्की के ग्लास के साथ वहां आ जाता है और एवन को मजाक मजाक बोल के दो झापड़ मार के चला जाता है। एंड उसके जाते ही एमा एवन को गाल पर किस करती है ताकि एवन अपने बदतमीज बाप की इस बदतमीज हरकत को भूल जाए। वाह भाई। जिसके बाद एमा अपने बाप से बात करती है जो उसे बताता है कि वो अपने बच्चों से कितना प्यार करता है और वो चाहता है कि वो दोनों लड़ना छोड़कर एक दूसरे के साथ मिलकर रहना सीखे। Stop this family drama uncle. फिर अगले दिन एमा का बाप स्कूल में बच्चों को पैरासाइट्स के बारे में सिखा रहा होता है। तभी अचानक से ग्रेसी को खून की खांसी होती है और वो डरकर क्लास के बाहर निकल जाती है और उसके पीछे पीछे एमा भी जाती है, जहां एमा देखती है कि उसे मिर्गी के दौरे पड़ रहे थे। तभी एक मेल स्टूडेंट वहां पर आता है तो एमा उस लड़के को बोलती है कि वो मदद लेने जा रही है जब तक वो ग्रेसी के साथ रुके। एंड एमा के जाते ही ग्रेसी के मिर्गी के दौरे बंद हो जाते हैं। फिर दो पल वो उस लड़के को देखती है और अचानक से अपने खून को सीधा उसके मुंह में थूक देती है। छी।
जो इसमें आया।
फिर जल्दी पूरे स्कूल को इमरजेंसी चेकअप के थ्रू जाना पड़ता है, जहां एमा से पूछा जाता है कि क्या उसे ग्रेसी के अंदर कोई और भी लक्षण दिखे, जिस पर एमा बताती है कि हाँ उसकी भूख बढ़ गई थी और साथ ही वो ये भी बताती है कि इसी हफ्ते उसकी माँ शहर से बाहर गई थी। फिर सबका चेकअप होने के बाद एमा का बाप माइकल अपनी बेटियों से मिलता है और उन्हें सेफ रहकर घर जाने के लिए बोलता है क्योंकि वो एयरपोर्ट जा रहा था उनकी माँ को लेने के लिए। फिर जब स्टेसी और एमा अपने घर जा रहे होते हैं तभी वो बहुत से फैमिलीज को देखते हैं जो अपनी बैग पैक करके इस शहर से भाग रहे थे। तभी न्यूज में बताया जाता है कि ये वर्म फ्लू अब कैलिफोर्निया में भी आ चुका है और सीडीसी के लोगों को इनकी मदद के लिए भेजा जा रहा है। अब जिन्हें सीडीसी के बारे में नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि सीडीसी का मतलब है सेंटर ऑफ डिजीज कंट्रोल। फिर माइकल अपनी बेटियों को कॉल करता है और उन्हें बताता है कि पूरे टाउन को क्वारंटीन कर दिया गया है, जिस वजह से वो भी घर वापस नहीं आ पाएगा। पर वो उनसे वादा करता है कि वो उनकी माँ को वापस लेकर आएगा और फिर वो उन्हें समझाता है कि वो दोनों एक दूसरे से झगड़ा करना छोड़कर एक दूसरे की रक्षा करे और लड़कों को अपने घर न बुलाए। फिर जब ये दोनों किचन चेक करते हैं तो इन्हें पता चलता है कि इनके पास बहुत ही लिमिटेड खाने का सामान बचा है। तभी टीवी पर न्यूज आती है जिसमें यूएस के प्रेसिडेंट यहाँ के लोगों को इस वायरस को सीरियसली लेने के लिए कहते हैं। तभी स्टेसी चैनल बदल देती है क्योंकि उसके हिसाब से ये न्यूज बहुत ही डिप्रेसिंग है। फिर जब एमा किचन में काम कर रही होती है तभी उसे दरवाजे पर नॉक सुनाई देता है, तो वो धीरे से दरवाजे की तरफ जाती है और अपने मेल स्लॉट में से बाहर देखती है। तभी उसे बाहर किसी की परछाई दिखाई देती है, पर अचानक से वो परछाई वहां से गायब हो जाती है, जिस वजह से एमा घबरा जाती है और सीधा स्टेसी को बुलाती है। तो स्टेसी दरवाजा खोलकर एमा को दिखाती है कि बाहर कोई भी नहीं है। तभी स्टेसी का बॉयफ्रेंड सीजे पीछे से आकर एमा का गला पकड़ लेता है, जिससे एमा डर जाती है और उसे एक थप्पड़ भी मार देती है। वो उससे पूछती है कि साले तू बैसाखी पे भी इतने आराम से अंदर कैसे घुस गया करके। पर सीजे और स्टेसी एमा का मजाक उड़ाकर ऊपर के रूम में चले जाते हैं। अगली सुबह कुछ गाड़ियों की आवाज से एमा की आंख खुलती है। जब वो दरवाजा खोलती है तो देखती है कि उनके दरवाजे पर सीडीसी के लोगों ने उनके लिए कुछ सप्लाईज रखे थे। एमा कहती है कि उन्हें सप्लाईज में जो खाने का सामान मिला है उन्हें वो बचा के रखना चाहिए, पर स्टेसी और सीजे को तो पार्टी करने और इस फुकट के खाने का मजा उठाने में इंटरेस्ट था, जिस वजह से उसी रात ये दोनों एक पार्टी के लिए निकल जाते हैं। और आपको पता है ऐसे नल्ले लोगों की वजह से ही कोरोना भी जल्दी खत्म नहीं हो रहा। बट एनीवेज, यहाँ पार्टी में स्टेसी एवन के फोन से एमा को मैसेज भेजती है कि उसे पार्टी में आना चाहिए, और हमारी एमा तो इसी पल का इंतजार कर रही थी, तो वो बिना एक मिनट गवाए सीधा पार्टी के लिए निकल जाती है, जहाँ पर वो एवन से मिलती है और वो दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। पर ये सारे खुशी के पल जल्दी खत्म हो जाते हैं जब स्टेसी सीजे को किसी और लड़की के साथ गुलू गुलू करते हुए पकड़ लेती है। फिर स्टेसी और एमा वहां से घर जाने ही वाले होते हैं कि तभी उन्हें लोगों के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और हम देखते हैं कि वो लड़का जिसके मुंह में ग्रेसी ने अपना विमल थूका था वो इस पार्टी में आ चुका था और उसे देखकर साफ पता चलता है कि वो वायरस से इन्फेक्टेड हो चुका है, जिस कारण उसके पास किसी तरह की सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ आ चुकी थी।
वो लोगों को यहाँ वहाँ पटक कर उन्हें खाने लगता है। तब ये दोनों बहनें तुरंत एक दीवार के पीछे जाके छुप जाती हैं, क्योंकि अगर ये निकलने का ट्राई करती तो वो विमल बॉय उन्हें पकड़ लेता। पर वो उस दीवार के होल से देखती हैं कि वो विमल बॉय एक लड़की को जान से मार देता है। एंड जब वो वहां से चला जाता है तो ये दोनों बहनें वहां से बाहर निकलने की कोशिश करती हैं, पर बदकिस्मती से उनमें से एक का पैर किसी खिलौने पे पड़ जाता है, जिसकी आवाज सुन के ये विमल बॉय एक झटके में उन तक पहुंच जाता है और वो आते ही स्टेसी के चेहरे पर अपनी विमल थूक देता है और एक वर्म स्टेसी की आंख में घुस जाता है। फिर वो एमा पर हमला करने जाता है जो जमीन पर थी, पर तभी एन वक्त पर एवन वहां आकर उस विमल बॉय को
पट्ट से हेडशॉट।
देता है। फिर जब तीनों घर आते हैं तो एमा को शक होता है कि स्टेसी भी इन्फेक्टेड है, पर उसमें गवर्नमेंट या सीडीसी वालों को बताने की हिम्मत नहीं थी। अब यहाँ के लोगों को जो सप्लाईज मिले थे उसमें इन्हें खाने के साथ सर्वाइवल किट और पबजी की फ्लेयर गन भी मिली थी, ताकि अगर घर में कोई लास्ट स्टेज इन्फेक्टेड हो तो लोग इसका इस्तेमाल करके सीडीसी को तुरंत मदद के लिए बुला सके। फिर अगले दिन सीडीसी वाले आके इनका चेकअप करते हैं और लकीली स्टेसी विंडो स्टेज पर होती है, मतलब फर्स्ट स्टेज पर होती है, इसलिए वो लोग उसे वैक्सीन देके क्लियर कर देते हैं। फिर जैसे ही वो लोग जाते हैं स्टेसी को गर्दन पर एक छोटा सा पिंपल फील होता है, जिसका मतलब उस वर्म पैरासाइट ने इसके बॉडी के अंदर घर बना लिया था। जिसके बाद इन दोनों को उनके पापा का कॉल आता है जो उन्हें सारे खिड़की दरवाजे बंद रखने को बोलते हैं और वो स्टेसी को प्रोटेक्शन के लिए उनकी गन साथ में रखने को कहते हैं। पर तभी अचानक से कॉल कट हो जाती है और उसी के साथ इंटरनेट और टीवी कनेक्शन भी कट हो जाता है और टीवी पर लिख कर आता है कि प्रेसिडेंट ने स्टेट ऑफ इमरजेंसी घोषित कर दी है, जिसका मतलब सारे सैटेलाइट्स और सेल टावर के कनेक्शन कट। फिर जब स्टेसी गन निकाल रही होती है, एमा स्टेसी से पूछती है कि आखिर उनके माँ बाप के बीच में क्या प्रॉब्लम है, जिस पर स्टेसी उसे इस बात को छोड़ दो बोलकर चली जाती है। उसी रात ये दोनों अपने एक पड़ोसी को फ्लेयर गन का यूज करते हुए देखते हैं, जिसके तुरंत बाद ही वहां मिलिट्री आकर उसके इन्फेक्टेड बीवी को लेके जाती है, जिसके कुछ देर बाद पूरे टाउन में फ्लेयर गन यूज होने लगती है, जिसका मतलब इस टाउन के ज्यादा से ज्यादा लोग इन्फेक्टेड होते जा रहे थे। तो स्टेसी एमा को बोलती है कि उन्हें इस टाउन से निकल जाना चाहिए, तो वो दोनों तुरंत ही कार में बैठकर वहां से निकलते हैं। पर मिलिट्री ने आगे रास्ता बंद करके रखा था और वो उन्हें वहां से वापस अपने घर जाने के लिए कहते हैं। पर स्टेसी कार से बाहर निकलकर उन्हें समझाने की कोशिश करती है, पर मिलिट्री वालों को स्ट्रिक्ट ऑर्डर मिले हुए थे। तभी एक दूसरी गाड़ी वहां से भागने की कोशिश करती है तो मिलिट्री वाले सीधा उस पर गोली चला देते हैं, जिसे देखकर इनकी हवा टाइट हो जाती है और ये लोग फिर से अपने घर भाग लेते हैं। जैसे जैसे वो वर्म बड़ा हो रहा था, स्टेसी की हालत खराब होती जाती है। फिर डिनर पर स्टेसी आखिरकार एमा को बताती है कि उनके माँ बाप के बीच क्या पंगा है। वो बताती है कि कुछ महीने पहले जब वो अपने बाप के ऑफिस में गई थी तब उसने देखा कि उसके बाप का एक स्टूडेंट के साथ अफेयर चल रहा है और उसने ये बात अपनी मम्मी को बता दी, जिस वजह से उनमें झगड़ा हो गया। पर उनका अफेयर ताज़ा ताज़ा था, इसलिए वो लोग यहाँ शिफ्ट हो गए और उन्होंने तय किया कि इसके बारे में एमा को कोई भी नहीं बताएगा, क्योंकि एमा ये सच बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। एंड उसी वक्त स्टेसी को खांसी आती है, पर तभी उनके दरवाजे पर नॉक होता है जो कि एवन कर रहा था। वो उन्हें उसे अंदर छुपाने के लिए कहता है। एवन उन्हें बताता है कि उसके बदतमीज step father last stage infected है, पर तभी एवन का सौतेला बाप उनका दरवाजा पीटने लगता है। स्टेसी सबको बचाने के लिए गन और मास्क उठा लेती है और एवन बताता है कि इन्फेक्शन की वजह से उसका सौतेला बाप अंधा हो चुका है। फिर कुछ देर के लिए शांति हो जाती है।
एंड तभी उसका इन्फेक्टेड बाप खिड़की तोड़ के इनके घर के अंदर घुस जाता है एंड उसकी आंखें किसी सांप की तरह हो जाती है और उसके कान से वर्म्स लटक रहे थे जिन्हें वो उन्हें ढूंढने के लिए इस्तेमाल करता है एंड उसकी मदद से वो एमा के करीब आ जाता है। वो उस पर हमला ही करने वाला होता है कि तभी स्टेसी उस पर गोली चला देती है। इस इंसिडेंट से एमा के रोंगटे खड़े हो जाते हैं तो एवन उसे संभालने की कोशिश करता है, लेकिन तभी गन चलती है और स्टेसी नीचे गिर जाती है एंड उसे भी मिर्गी टाइप दौरे पड़ने लगते हैं। अब एमा नहीं चाहती थी कि सीडीसी उसकी बहन को लेके जाए तो वो उसे एक रूम में लॉक कर देती है। अब एमा अपनी इन्फेक्टेड बहन के ऊपर खाना नहीं वेस्ट करना चाहती थी, पर एवन कहता है कि उसे खाना न देने से उसका इन्फेक्शन खत्म नहीं हो जाएगा। फिर सीडीसी को बेवकूफ़ बनाने के लिए अगले दिन एमा अपने गराज डोर पर सीडीसी की मार्किंग्स बनाती है, जिसका मतलब था कि उनके घर में कोई भी इन्फेक्टेड नहीं है। जिसके बाद स्टेसी एमा को बुलाकर यहाँ से जाने के लिए कहती है, क्योंकि वो अपनी बहन को चोट नहीं पहुंचाना चाहती थी। तो एमा उसे याद दिलाती है कि जब बचपन में बुलीज एमा को परेशान करते थे तो कैसे स्टेसी उनसे लड़ जाती थी। फिर वो उसका हाथ पकड़कर प्रॉमिस करती है कि वो उसे कभी भी छोड़कर नहीं जाएगी। जिसके बाद एमा वर्म्स के बारे में पढ़ना शुरू करती है ताकि वो अपनी बहन को ठीक कर सके। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि स्टेसी का बॉयफ्रेंड सीजे उनके घर में घुस जाता है, क्योंकि वो और उसके कुछ नल्ले दोस्त इस शहर को छोड़कर जा रहे थे और ये पगलू स्टेसी को भी अपने साथ लेके जाना चाहता था। फिर उसे स्टेसी बाथरूम में लॉक्ड मिलती है। स्टेसी सीजे को बहला फुसलाकर अपने पास बुलाती है और जैसे ही वो अपना हाथ उसके हाथ में देता है, स्टेसी उसे खींचकर खाने लगती है। तभी एमा और एवन वहां आते हैं, जिन्हें सीजे की लाश मिलती है। स्टेसी उनसे माफी मांगती है और कहती है कि उसके अंदर के कीड़ों की आवाजों ने उसे ऐसा करने पर मजबूर किया। फिर एवन सीजे को अपने सौतेले बाप की कब्र के सामने दफना देता है, जिसके बाद एमा तय करती है कि वो उस वर्म को अपनी बहन के अंदर से निकाल के उसे बचाएगी। तो पहले तो वो उसके खाने में बेहोशी की दवा मिला देती है और जब स्टेसी वर्म्स बेचकर सो रही होती है तो वो स्टेसी के गर्दन पर चिगट टेप लगा देती है, जिससे उस वर्म को सांस लेने के लिए बाहर आना पड़े। और जैसे ही वो बाहर आता है, एमा उसे पकड़ लेती है, पर उस वजह से स्टेसी एक झटके में उड़ जाती है। पर एमा टाइम पर उस वर्म को बाहर निकाल लेती है और उस वर्म के निकलते ही स्टेसी बेहोश हो जाती है। कुछ देर बाद स्टेसी की आंख खुलती है और वो बताती है कि उसे अब पहले जैसा नॉर्मल फील हो रहा है। फिर अगली सुबह एमा उठकर स्टेसी के रूम में जाती है, जहां वो स्टेसी को देखती है जो किसी मूर्ति की तरह खिड़की की तरफ मुंह करके खड़ी थी। एमा धीरे धीरे उसके पास जाती है, तभी वो वर्म स्टेसी पर काबू पा लेते हैं और स्टेसी मुड़कर सीधा एमा पर हमला कर देती है। तभी एमा की आंख खुलती है और उसे पता चलता है कि ये सिर्फ एक सपना था। तभी एवन एमा को बताता है कि स्टेसी घर का सारा खाना लेकर भाग गई है। तो एमा और एवन स्टेसी का पीछा करते हुए एक अबेंडन्ड घर में जाते हैं, जहां वो देखते हैं कि इस घर के ओनर ने खुद के साथ अपनी इन्फेक्टेड फैमिली को भी जान से मार लिया था। तो वो लोग बेसमेंट में जाते हैं, जहां उन्हें और भी घिनौना सीन देखने मिलता है। वहां और भी लोग थे जो ग्रेसी के मुंह से निकल रहे वर्म से इन्फेक्ट हो रहे थे, मतलब ये वर्म्स अपनी तादाद बढ़ा रहे थे और इस पूरे इन्फेक्शन की मेन जड़ ग्रेसी ही थी। तभी ग्रेसी की अचानक से आंख खुलती है और वो दूसरों को इनके पीछे लगा देती है। एमा और एवन खुद को एक रूम में बंद कर लेते हैं और उनके पीछे ही स्टेसी खड़ी होती है, जो अपने अंदर के कीड़ों से परेशान थी। वो बोलती है कि उस वर्म को निकालने से कोई फायदा नहीं हुआ, जिसके बाद वो एमा को गुड बाय बोलकर यहाँ से भागने के लिए कहती है और तभी उसके अंदर के वर्म्स उस पर पूरी तरह काबू पा लेते हैं और वो उन्हें मारने ही जाती है कि उससे पहले एमा स्टेसी को गोली मार देती है।
जिसके बाद एवन वहाँ की खिड़की तोड़ता है और वो दोनों वहाँ से बाहर निकलते हैं। तभी उन्हें एक प्लेन दिखता है जिससे उन्हें पता चलता है कि गवर्नमेंट इस पूरे शहर को ही मिसाइल से उड़ा रही है। पर लकीली वो लोग एक पूल में कूद जाते हैं, जिस वजह से वो उस मिसाइल के हमले से बच जाते हैं। जिसके बाद वो दोनों एक गैस स्टेशन पर पहुंचते हैं जहां एमा को उसके बाप का नोट मिलता है जो उन्हें वॉशिंगटन में मिलने के लिए कहता है। तो ये लोग एक पास पड़ी अबेंडन्ड कार में बैठ जाते हैं जहां एमा एवन को उसका इतना साथ देने के लिए शुक्रिया कहती है और फिर वो एक किस के साथ शादी की डील को सील कर देती है एंड मूवी यहीं खत्म हो जाती है। अब बात करते हैं इस मूवी के थियोरी के बारे में। उस पूरे टाउन में ये सारा फ्लू सिर्फ और सिर्फ ग्रेसी और उसकी माँ के वजह से फैला था। पहले उसकी माँ बाहर से ट्रैवल करके ये डिजीज अपने साथ लेके आई और अपनी बेटी को गिफ्ट करके कहा, जा बेटी तू दूसरों को भी ये गिफ्ट कर दे। एंड ये वर्म्स तो कतई खतरनाक थे भाई, अपने होस्ट पर पूरी तरह काबू करने के बाद ये तो डायरेक्ट किसी फंगस की तरह अपनी तादाद बढ़ा रहे थे। और इसका काफी प्लॉट मेरी ग्रोथ मूवी से मिलता जुलता है जो मैंने एक साल पहले एक्सप्लेन की थी एंड वो भी अच्छी मूवी है। अगर आपने उसका एक्सप्लेनेशन नहीं देखा तो अभी आपको इस वीडियो के एंड स्क्रीन पे उसका एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, तो जाके जरूर देखना। पर सच कहूँ तो मुझे ये मूवी पसंद आई और आपको ये मूवी एंड इसकी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, और अगर नहीं बताना तो कमेंट सेक्शन में सिर्फ एक दो हार्ट कमेंट कर दो जिससे मुझे बेहद अच्छा लगेगा। एंड वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को पक्का अपने ज़ोंबी वायरस वाली मूवीज़ को पसंद करने वाले दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि अपनी कल्ट की थोड़ी रीच बढ़े, क्योंकि मैं इसको अपना फुल टाइम जॉब बनाना चाहता हूँ जो रीच बढ़ने और ज़्यादा व्यूज़ आने पर ही पॉसिबल हो सकता है, इसलिए शेयर ज़रूर करना। एंड अगर चैनल पर नए हो तो ऐसी ही यूनिक मूवीज़ एंड सीरीज़ की एक्सप्लेनेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि जैसे ही मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको सबसे पहले पता चले। एंड अगर आपको जानना है कि मेरे आने वाली वीडियोस किस मूवी पर होने वाली है या आपको मीम्स देखना पसंद है तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। एंड अगर आपको मेरी प्रीवियस मूवीज़ के लिंक्स चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करो, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, और तब तक के लिए स्टे विद द कल्ट।